नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg saptahikRashifal। तो इस सप्ताह अगर हम चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे और मिथुन राशि में जब चंद्रमा होते हैं तब वाणी पर कंट्रोल रखना चाहिए। इसके बाद चंद्रमा कर्क राशि में होंगे। अब कर्क राशि, यहाँ पर देखिए मंगल नीच की दृष्टि, तो थोड़ा सा रिस्क लेने के पहले इन दिनों, दो दिनों में आपको संभल कर ही आगे बढ़ना चाहिए। और इसके बाद चंद्रमा सिंह राशि में होंगे तो यहाँ पर शनि की दृष्टि के कारण विष योग बनेगा। तो चंद्रमा की स्थिति के अनुसार ही हम जानेंगे पूरा सप्ताह आपके लिए कैसा बीतेगा। तो वृषभ राशि वालों, ये सप्ताह सर्वार्थ सिद्धि योग, गुरु पुष्य योग, रवि योग का निर्माण तो कर ही रहा है, साथ ही सूर्य बुध से बुधादित्य योग भी बनेगा, नीच भंग राजयोग का निर्माण भी हो रहा है। तो ये सप्ताह आपके लिए बहुत खास है, नए अवसर लेकर आया है। कार्य क्षेत्र में आपको कोई नया प्रोजेक्ट मिल सकता है जिससे आपकी छवि और बढ़िया होगी। आर्थिक रूप से थोड़े से आप और बेहतर महसूस करेंगे, लेकिन जल्दबाजी में कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी, आपको अपने प्रियजनों का सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामलों में भी बढ़िया है। अपनी दिनचर्या में योगा एक्सरसाइज को शामिल करें तो ज़्यादा अच्छा है। अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, अपने जो विल पावर है उसको बढ़ाइए। आपके परिवार के लिए भी लाभकारी ये वक्त है। जीवन में अवसरों के लिए रास्ता बनाइए, एक नई शुरुआत आप कर सकते हैं। और दूसरा, इस समय तमाम तरह की चीज़ों के लिए आप पहले आगे पीछे सोच लें, फिर निर्णय लें। तो ये सप्ताह आपके लिए, अगर हम वृषभ वालों की सप्ताह की शुरुआत की बात करें तो देखिए कर्म क्षेत्र में थोड़ा गंभीर होकर सोच समझकर निर्णय लीजिए। जब चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे, सप्तम भाव में चंद्रमा की नीचे दृष्टि, तो थोड़ा सा शुरुआत में जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी हो सकती है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। करियर के मामलों में कोई प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर विवाद है तो उस पर भी थोड़ा ध्यान रखें, अपने क्रोध पर कंट्रोल रखें। इसके बाद चंद्रमा जैसे ही कर्क, कर्क राशि में आएंगे तब मिथुन राशि में चंद्रमा है तो यहाँ पर धन प्राप्ति के योग बनेगा। इसके पहले एक दिन आपके लिए वृषभ राशि में चंद्रमा रहेगा। तो जब मिथुन राशि में चंद्रमा आएंगे तो आपके लिए समय ज़्यादा अच्छा है, धन प्राप्ति के योग बनेगा। लोग जो उच्च ख्यालात के लोग हैं वो आपके संपर्क में आएंगे, आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी। खुद का मकान, भूमि, भवन, वाहन, संपत्ति, प्रॉपर्टी प्राप्त का लाभ, प्राप्ति का लाभ मिलेगा। भाई बहन के माध्यम से अगर कोई पैसे वगैरह का बंटवारा है तो वो भी आपका फेवर में आएगा। नौकरी व्यवसाय में बदलाव के लिए बढ़िया है, वाणी पर थोड़ा कंट्रोल रखें। रिलेशनशिप में स्थिति खराब ना हो इसलिए खासकर वाणी पर ध्यान दीजिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण ये है कि अगर कोई भी तरह का कहीं पैसा आपका फंसा हुआ है वो मिल जाएगा।
जॉब से छुट्टी लेकर आप कहीं घूमने फिरने मस्ती के मूड में भी रहेंगे। और इस समय अगर विवाह संबंधी कोई बात अटका हुआ है तो हो सकता है वहां पर आपको गुड न्यूज़ मिले इस सप्ताह। सप्ताह के बाद इस सप्ताह में थोड़ा और आगे बढ़े तो कर्क राशि में जब चंद्रमा आएगा तब प्रमोशन के योग बनेंगे, सीनियर का सपोर्ट मिलेगा, सरकारी कामकाज बढ़िया रहेगा। दोस्तों और रिश्तेदारों के द्वारा पैसों की ठगी हो सकती है, ऐसे में किसी पर भरोसा धन को लेकर ना करें। लव मैरिज होने के योग बनेंगे, लॉटरी जुआ सट्टा से के द्वारा आपका भाग्य खुलेगा, भाग्य के दरवाजे। और सप्ताह के जो अंतिम दो दिन है वो नौकरी व्यवसाय के मामलों में थोड़ा सा मुश्किल देगा। भूमि भवन मकान वाहन का यहाँ पर सुख मिलेगा। मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। पिता के द्वारा आपको धन के मामलों में सपोर्ट मिलता दिखेगा, माँ का साथ मिलेगा और भूमि मकान वाहन का सुख मिलने के साथ साथ इस समय थोड़ा सा मानसिक तनाव है, तो ऐसे में अकड़ ईगो को साइड रखें, नहीं तो घमंडी कहलाइएगा। वाणी पर कंट्रोल रखें। हालांकि अंतिम जो दिन है ठाट बाट से जिंदगी कटेगी, समाज में स्थिति सुधरेगी, सीनियर का भी सपोर्ट मिलेगा। नौकरी करते हैं तो लंबी दूरी की यात्रा के योग बनेंगे। जो आपके अपने आपसे दूर रहते हैं वो आपके पास आ सकते हैं। संतान को लेकर परिस्थितियां बढ़िया है। अगर बच्चों का कहीं एडमिशन वगैरह दिलाना चाहते हैं तो बढ़िया जगह एडमिशन भी होगा। और ये फल इस सप्ताह का अंतिम जो दिन है वो ज़्यादा अच्छा फल देगा। माँ का साथ मिलेगा। आप क्या करेंगे, पूरे सप्ताह माता रानी को लौंग का भोग लगाइए और बाद में प्रसाद के रूप में खा लीजिए। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।